Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सभी बच्चों का एक बार पुनः स्वागत है। ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में बेटा चैप्टर नंबर अपना जो है वो इलेवेंथ अपन कंप्लीट कर चुके हैं और आज अपन इस चैप्टर के जो MCQs हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि बोर्ड परीक्षा 2021 के अंदर जो MCQs हैं और फिल इन द ब्लैंक्स के प्रश्न हैं उनका महत्व बहुत ज़्यादा हो गया है। इसलिए इन सभी प्रश्नों को, इवन सभी पाठों के सभी प्रश्नों को अच्छे तरीके से तैयार करना चाहिए। तो इसी श्रृंखला में आज अपन चैप्टर नंबर 11 के जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं उनको लेकर के आए हैं। चलिए यहाँ पर फटाफट अपन इन प्रश्नों की चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न अपने से कह रहा है कि गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनने में केवल पराक्षीय किरणें जो होती हैं उन्हीं पर विचार करते हैं, ऐसा क्यों? तो यहाँ पे आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि सर ये जो पराक्षीय किरणें हैं ये क्या होती हैं। देखिए ये आप लोगों ने इस तरह का कोई एक अवतल दर्पण पढ़ा है, ठीक है सर, ये इसका मुख्य अक्ष पड़ा है, बिल्कुल सर। आप लोगों ने जब कभी भी प्रतिबिंब बनने का कोई नियम पढ़ा होगा तब आप लोगों ने चर्चा करी होगी कि सर ये जो मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण आ रही है ये परावर्तन पश्चात फोकस से गुजरेगी और इसी प्रकार से यहाँ पे जो दूसरी प्रकाश की किरण आ रही है डेफिनेटली ये भी फोकस से गुजरेगी। लेकिन आपने कभी भी ऐसी चर्चा नहीं करी कि सर मुख्य अक्ष के जस्ट पास में आने वाली प्रकाश की किरण है, इस तरीके की आपने कभी कोई प्रकाश की किरण नहीं ली। देखिए इस दर्पण के किनारों के नजदीक जो प्रकाश की किरणें आ रही हैं इन्हें अपन पराक्षीय किरणें कहते हैं। तो केवल इन पराक्षीय किरणों के ऊपर ही विचार क्यों किया जाता है? चलिए फटाफट अपन ऑप्शंस पढ़ते हैं। सबसे पहला ऑप्शन कह रहा है कि इन्हें ज्यामितीय रूप से काम लेना आसान होता है। ऐसी कोई बात नहीं है। परावर्तन का जो नियम है वो तो किनारों की किरणें हों चाहे मुख्य अक्ष के नजदीक की किरणें हों, सभी के लिए लागू होता है। तो मेरे हिसाब से ये वाला ऑप्शन तो ठीक नहीं है। दूसरे नंबर पे पढ़ते हैं, इसमें आपतित प्रकाश किरण का या आपतित प्रकाश की अधिकांश तीव्रता निहित होती है। ऐसा भी नहीं है। दर्पण के ऊपर आने वाली सभी प्रकाश किरणों की जो तीव्रताएं होती हैं वो सबकी समान होती हैं। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो भी अपने यहाँ पर ठीक नहीं है। नंबर तीन ऑप्शन की बात करते हैं। ऑप्शन नंबर तीन कह रहा है कि ये बिंदु स्रोत का लगभग बिंदु प्रतिबिंब बनाती है। एग्जैक्टली, बहुत क्लियर है। यानी जिस तरह का आपके पास कोई ऑब्जेक्ट होगा, जिस शेप का आपके पास कोई एक ऑब्जेक्ट होगा, डेफिनेटली जब आप दर्पण के बारे में और उसके प्रतिबिंब की बात करेंगे तो उस दर्पण से उस प्रतिबिंब की जो आकृति होगी वो उसी प्रकार की होगी। यह सबसे महत्वपूर्ण ऑप्शन है। नंबर चार ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। ये न्यूनतम विक्षेपण दर्शाती हैं।
डेफिनेटली सभी प्रकार की प्रकाश की किरणें जो दर्पण के ऊपर आपतित होती हैं वो सारी की सारी न्यूनतम विक्षेपण प्रदर्शित करती हैं। तो इस तरीके से अपने पहले प्रश्न का जो उत्तर है वो ऑप्शन सही हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि पूरा प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब प्रश्न नंबर दो की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, एक 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर दूरी पर बिंब रखा है। एक एक बात को बहुत अच्छे से पढ़िए। फोकस दूरी कितनी दे रखी है बेटा? 20 सेंटीमीटर। बिंब की दूरी कितनी दे रखी है? 30 सेंटीमीटर। यानी कि डेफिनेटली ये जो आप लोगों का अवतल दर्पण है इसका यदि फोकस यहाँ पे है तो ये जो बिंब की स्थिति है वो इससे दूर दे रखी है। सवाल कह रहा है कि प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी। आप लोगों ने दर्पण से प्रतिबिंब बनने के नियम बहुत अच्छे से पढ़े हैं। मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरण फोकस से गुजरती है, ओके सर। इसी प्रकार से फोकस से आने वाली प्रकाश की किरण अपवर्तन पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। तो यहां से ये प्रकाश की किरणें डेफिनेटली वास्तव में काटेंगी। तो यहां पे जो बनने वाला प्रतिबिंब है उसकी प्रकृति की यदि अपन बात करें तो ये जो आभासी के दो ऑप्शन है ये तो यहाँ पे गलत हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि सर इन दो में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। आगे प्रश्न कह रहा है कि आवर्धन क्षमता कितनी होगी इसकी। आवर्धन क्षमता का मतलब क्या होता है? आवर्धन क्षमता के फॉर्मूले में ना जाकर के यदि आप बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करें तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है कि वास्तविक प्रतिबिंब जो होंगे उनकी जो आवर्धन क्षमता होती है वो नेगेटिव होती है। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन दे रखे हैं, दो में से पहले ऑप्शन में नेगेटिव दे रखा है, तो डेफिनेटली आपके इस प्रश्न का जो आंसर है वो आपका ए ऑप्शन हो जाता है। केवल सिंपल सा लॉजिक लगा करके आवर्धन क्षमता नेगेटिव होगी या पॉजिटिव होगी, आपको यहां पर फोकस दूरी और एफ एंड you की वैल्यू दे रखी है। आप चाहें तो यहां से पहले वी की वैल्यू निकाल लें और उसके बाद में जब आप फॉर्मूला लिखेंगे m बराबर v upon u, that time आप लोगों को इसमें बहुत मदद मिलने वाली है। तो आपको फॉर्मूले में जाने की जरूरत नहीं है, बेसिक कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो आपका प्रश्न हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या तीन की बात करते हैं। प्रश्न संख्या तीन कह रहा है कि अवरक्त किरणों के लिए अपवर्तनांक का मान क्या रहता है। देखिए अपवर्तनांक में और आप लोगों ने लैम्डा में एक रिलेशन पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा कि अपवर्तनांक जो होता है वो लैम्डा के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर अपवर्तनांक जब लैम्डा के व्युत्क्रमानुपाती होता है तो सफेद प्रकाश में आप लोग जानते हैं कि सफेद प्रकाश के अंदर जो कलर होता है उसका जो क्रम होता है वो V I B G Y O R होता है। और डेफिनेटली रेड कलर का जो लैम्डा है वो सबसे ज़्यादा है और बैंगनी रंग का जो लैम्डा है वो सबसे कम है। तो इस हिसाब से आपको क्लियर होना चाहिए कि रेड कलर का जब लैम्डा ज़्यादा है तो अपवर्तनांक है वो कम होगा। क्लियर है? इसके आगे अपन बात करते हैं कि ये जो अवरक्त किरणें होती हैं, ये अवरक्त किरणें रेड कलर के नज़दीक होती हैं, लाल रंग के समीप होती हैं। तो लाल रंग का और अवरक्त किरणों का जो लैम्डा है वो लगभग सेम होता है, अप्रोक्सीमेट सेम होता है। और जब लैम्डा सेम होता है तो अपवर्तनांक भी सेम होना चाहिए। चलिए फटाफट अब अपन ऑप्शंस क्लियर करते हैं। पहला प्रश्न कहता है कि पराबैंगनी किरणों के समान, पराबैंगनी किरणों के तो नजदीक नहीं होगा, आप लोग दोबारा देख लीजिए V I B G Y O R के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। इस फॉर्मूले में बहुत अच्छे से क्लियर है कि रेड कलर जो है वो लाल रंग के नजदीक होगा, अवरक्त कलर। ठीक है, दूसरा ऑप्शन पढ़ते हैं, लाल वर्ण किरणों के समान होगा। ये देखिए लाल रंग की जो स्थिति है तो लाल रंग के नजदीक होगा। डेफिनेटली बिना आगे के ऑप्शन पढ़े आप लोगों को ये बात क्लियर हो जाती है कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार अपने से क्या कह रहा है, देखिए कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है यदि, यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए कौन सी शर्त है वो आवश्यक है। हालाँकि पूर्ण आंतरिक परावर्तन है वो इस वर्ष के लिए अपने पाठ्यक्रम से कंप्लीटली हटा दिया गया है, लेकिन फिर भी अपन ने इस टॉपिक को अच्छे से तैयार किया है। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन में आप लोगों ने दो शर्तें पढ़ी हैं, पहली एंड दूसरी। पहली शर्त क्या पढ़ी है कि प्रकाश की जो किरण है वो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए, और दूसरी आपने पढ़ी है कि सर आपतन कोण का मान है वो क्रांतिक कोण से ज्यादा होना चाहिए। तो दोनों शर्तों में से देखते हैं किस तरह का ऑप्शन दे रखा है, फटाफट पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है कि प्रकाश जो है वो प्रकाशीय विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करेगा, बिल्कुल नहीं होगा। प्रकाश जो है वो प्रकाशीय सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करेगा, डेफिनेटली राइट ऑप्शन हो जाता है। तीसरा ऑप्शन कह रहा है दोनों माध्यमों के अपवर्तनांक लगभग समीप होने चाहिए, ये भी आवश्यक नहीं है। दो माध्यमों के अपवर्तनांक बिल्कुल भिन्न होने चाहिए, ये भी नहीं है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन बी हो जाता है।
क्लियर है बेटा? सभी प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने चाहिए। अगले प्रश्न में चलते हैं। प्रश्न संख्या पांच जो अपना है वो अपने से कह रहा है कि जब एक बिंब अपसारी लेंस, यहाँ पे क्रिटिकल स्थिति हो जाती है। अपसारी लेंस किसे कहते हैं? अपसारी लेंस जो है वो आप लोगों का जो अवतल लेंस है उसे कहते हैं। तो अवतल लेंस से 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखते हैं, यानी u की जो वैल्यू है वो माइनस बीस सेंटीमीटर दे रखी है, तो छोटा प्रतिबिंब बनता है। कैसा प्रतिबिंब बनता है? छोटा प्रतिबिंब बनता है। देखिए छोटा प्रतिबिंब बनने का अर्थ क्या है? छोटा प्रतिबिंब, एक दोबारा प्रश्न को पढ़िए, जब एक बिंब है वो अपसारी लेंस यानी अवतल लेंस के 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखते हैं तो छोटा प्रतिबिंब बनता है। अवतल लेंस के लिए आप लोगों ने सारी स्थितियां पढ़ी हैं। ये अवतल लेंस है, आप अवतल लेंस के वीडियो में जाकर के बिंब को कहाँ रखने पर प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, हर एक स्थिति को आप पहले बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिए। ऑप्शन पढ़ते हैं, देखिए क्या कहता है प्रश्न। प्रश्न में यह कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही होगा। सही कथन अपने को छांटना है। प्रतिबिंब उल्टा होगा। सर प्रतिबिंब उल्टा होगा, देखिए अवतल लेंस के अंदर कभी भी कोई प्रतिबिंब उल्टा नहीं होता है, ये ऑप्शन तो आपका गलत हो गया। दूसरा कह रहा है प्रतिबिंब वास्तविक हो सकता है। अवतल लेंस में कभी भी कोई प्रतिबिंब वास्तविक नहीं होता है, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि प्रतिबिंब की जो दूरी है वो 20 सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए, 20 सेंटीमीटर से अधिक दूरी होनी चाहिए। क्या ऐसा होना आवश्यक है? अवतल लेंस में पहली स्थिति में आपने पढ़ा था कि बिंब को अनंत पे रखा जाए और दूसरी स्थिति में आपने पढ़ा था कि बिंब को अनंत और प्रकाश केंद्र के बीच रखा जाए, तो इस वाली स्थिति के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तीसरा जो ऑप्शन, इसके बाद में चौथा ऑप्शन जो है वो अपने से कह रहा है कि लेंस की जो फोकस दूरी है वो 20 सेंटीमीटर से कम हो सकती है। ये बात आप लोगों की बहुत क्लियर है। लेंस की जो फोकस दूरी है वो 20 सेंटीमीटर से कम हो सकती है। कैसे? मान लीजिए कि 20 सेंटीमीटर से कम फोकस दूरी है और यदि आप फोकस के ऊपर कोई प्रकाश की वस्तु रखेंगे तो इसका जो प्रतिबिंब है वो डेफिनेटली क्या बनेगा? छोटा बनने वाला है। क्या बनने वाला है? छोटा बनने वाला है। यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा यहाँ पर। तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर द है वो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आपको सभी प्रश्न हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे।
प्रश्न संख्या छह पे चलते हैं। क्या कह रहा देखिए, प्लस सिक्स डी शक्ति वाला। देखिए आप लोग जानते हैं कि आपके पास दो तरह के लेंस होते हैं, एक होता है बेटा उत्तल लेंस और दूसरा होता है अवतल लेंस। उत्तल लेंस की जो पावर होती है वो हमेशा पॉजिटिव होती है और अवतल लेंस की जो क्षमता होती है वो नेगेटिव होती है। सवाल कह रहा है कि छह डी प्लस सिक्स डी वाला एक उत्तल लेंस है और माइनस चार डी वाला एक अवतल लेंस है, वो परस्पर संपर्क में रखे गए हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये प्रश्न इस वर्ष के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पतले लेंसों का जो संयोजन है वो आपके सिलेबस का मुख्य पॉइंट है। तो यहाँ पर भी दो लेंसों के संयोजन की बात कर रहा है, तो ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। अवतल लेंस और उत्तल लेंस दोनों एक दूसरे के संपर्क में रखे गए हैं, तो संयुक्त लेंस की फोकस दूरी क्या होगी और संयुक्त लेंस है वो किस प्रकृति का होगा। एक बात मैं आप लोगों को बिल्कुल क्लियर बता देता हूं कि यहां पर जो लेंस शक्ति दे रखी है इसमें से प्लस और माइनस को ध्यान नहीं रखना है, सिंपल आपको देखना है कि संख्यात्मक वैल्यू किसकी ज्यादा है। तो डेफिनेटली प्लस सिक्स डी की वैल्यू ज्यादा है जो कि उत्तल लेंस की है, और जब ये प्लस सिक्स डी वैल्यू ज्यादा हो जाती है तो निश्चित रूप से जिसकी शक्ति ज्यादा होगी प्रभाव उसी का ही रहेगा। क्लियर है बेटा? आप लोगों ने पढ़ी है कि परिणामी जो फोकस पावर होता है, लेंस की जो शक्ति होती है, क्षमता होती है, उसका formula P one plus P two होता है। तो यहाँ पे हो गया प्लस का सिक्स और माइनस का हो गया फोर, तो प्लस का टू रह गया ना बेटा, तो टू रह गया तो प्लस की वैल्यू किसकी होती है, उत्तल लेंस की। तो डेफिनेटली ये दो जो ऑप्शन है ए और स का, ये तो आपके गलत हो जाते हैं, इन दोनों में से कोई एक राइट आंसर होगा। सवाल कह रहा है कि परिणामी फोकस दूरी क्या होगी, और आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है कि परिणामी फोकस दूरी का सर फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. One upon F one को अपन पी वन कहते हैं प्लस पी टू कहते हैं, और ये हो जाएगा वन अपॉन एफ की वैल्यू यानी पी की वैल्यू। और आपके पास पी की वैल्यू कितनी आई है, पी की वैल्यू आ गई सर सिक्स माइनस फोर बराबर टू डायोप्टर। तो यहाँ से एफ निकाल लीजिए, एफ बराबर क्या होता है, वन अपॉन पी होता है, और वन अपॉन पी होता है तो वन अपॉन पी का मतलब वन अपॉन टू रखेंगे तो ये तो आधा मीटर हो गया, और आधे मीटर को सेंटीमीटर में बदलना है क्योंकि वैल्यू जो आप लोगों को दे रखी है वो सभी सेंटीमीटर में दे रखी है। तो आधे मीटर का सीधा सीधा अर्थ हो जाता सर पचास सेंटीमीटर। तो डेफिनेटली इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो अपना बी ऑप्शन हो जाता है। क्लियर? आगे चलें, चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अपना जो है वो है आपका सातवां प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों में से है और प्रिज्म का जो टॉपिक है वो आपके सिलेबस का महत्वपूर्ण बिंदु है। सवाल कह रहा है कि एक समबाहु प्रिज्म है, कांच का बना हुआ है, उसमें से एक प्रकाश की किरण है वो इस प्रकार गुजरती है कि उसका आपतन कोण और निर्गत कोण बराबर है, यानी आई और ई की वैल्यू। अगर अपन पाठ्य पुस्तक की बात करें तो, और यदि अपन इसे अपने नोट्स के हिसाब से लिखें तो I one की वैल्यू एंड I to की वैल्यू, ये दोनों वैल्यूज एक दूसरे के बराबर दे रखी है, तथा प्रत्येक कोण प्रिज्म कोण का तीन बटा चार है। ये जो वैल्यू दे रखी है, प्रिज्म कोण को अपन लिखते हैं ए से, और इस ए का तीन बटा चार हिस्सा है। ये बात आपको यहाँ पे क्लियर होनी चाहिए। तो विचलन कोण कितना होगा, यानी कि डेल्टा की वैल्यू आपसे पूछी जा रही है। डेल्टा की वैल्यू में आप इक्वेशन क्या लगाएंगे, याद करिए, डेल्टा की वैल्यू में आप इक्वेशन क्या लगाएंगे। यदि पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को डेल्टा का याद है तो आपको याद होना चाहिए कि डेल्टा का एक इक्वेशन आई थी अपने पास, sir I one plus I two और माइनस में कितना आया था, माइनस में ए आया था, ठीक है। और आप लोगों को याद होगा कि ए की जगह अपन न्यूनतम विचलन की स्थिति में जब I one का मान और आई टू का मान एक दूसरे के बराबर हो जाता है, वो न्यूनतम विचलन की स्थिति होती है, और उस स्थिति में आर का मान भी बराबर होता है, तो यहाँ पे टू are लिखते हैं। अब वैल्यू रख लीजिए, क्या रखेंगे बेटा वैल्यूज, ध्यान दें, देखें वैल्यूज क्या रखने वाले हैं। तो वैल्यूज में अपन बात करें तो सर डेल्टा की वैल्यू में बात करें तो तीन बटा चार ए पहला ऑप्शन हो गया I one का, प्लस तीन बटा चार ए बी का आई टू का ऑप्शन हो गया, और माइनस में अपने को लिखना है टू are, ठीक है बेटा, टू are. तो टू are की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डेफिनेटली आपको याद होगा कि सर टू are की जगह तो अपन ए भी लिख सकते हैं, क्योंकि न्यूनतम विचलन की स्थिति से पहले R one plus R two की वैल्यू ए के बराबर होती है, तो यहाँ पे अपन डायरेक्ट ए लिख सकते हैं। तो ये तीन बट्टा चार, ये तीन बट्टा चार, तो ये तो कितना हो गया, डेढ़ हो गया ना, वन एंड हाफ, और उसके आगे उसमें से ए है वो माइनस कर दिया गया है, तो डेढ़ में से वन ए जाएगा, तो डेल्टा की वैल्यू क्या रह जाएगी बेटा, सर ए बाई टू रह जाएगी। तो प्रश्न में तो आपको ए की वैल्यू दे ही नहीं रखी, ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रिज्म है वो समबाहु त्रिभुज है, यानी प्रत्येक एंगल साठ डिग्री का है, तो डेफिनेटली ए पॉइंट के ऊपर जो प्रिज्म कोण बनेगा वो भी साठ का होगा। तो साठ में जब आप दो से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर जो है वो तीस डिग्री आ जाएगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है, क्लियर है।
ओके, आगे चलते हैं प्रश्न संख्या आठ पे। क्या कह रहा है आठवां प्रश्न, देखिए प्रश्न कह रहा है कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अभिदृश्यक लेंस, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आप लोगों को याद होगा, इस तरीके का डायग्राम बनता है। पहला जो लेंस होगा उसे अभिदृश्यक कहते हैं, बड़ा वाला लेंस होगा उसे अभिनेत्र कहते हैं। जैसे ही इतना टॉपिक आपसे कहता है, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट सिंगल क्लिक के साथ आपके दिमाग में ओपन होना चाहिए। तो इससे बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है, किससे? अभिदृश्यक लेंस से, पहले वाले लेंस से बनने वाला प्रतिबिंब। वस्तु आपके पास में है, नजदीक है, डेफिनेटली इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो यहां पर बनेगा। तो कैसा होता है आप सभी बच्चों को बहुत अच्छे से पता है, अपने नोट्स में भी बहुत अच्छे से लिखा है। प्रश्न को ध्यान में रखना है, केवल अभिदृश्यक लेंस की बात कर रहा है। तो अभिदृश्यक लेंस में जो प्रतिबिंब होगा वो वास्तविक एंड बड़ा बनता है। सिंपल डायरेक्ट आंसर, बिना ऑप्शंस को पढ़े हुए। क्लियर? चलिए अगले प्रश्न की चर्चा करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न संख्या नौ की बात करें तो इस प्रश्न को भी मैंने आप लोगों को लेंस का जो टॉपिक है, लेंस का किसी द्रव्य में डुबोने पर जो व्यवहार है, मैंने कहा था कि प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, तो इस प्रश्न को भी अपन पढ़ते हैं। प्रश्न कह रहा है कि जब 1.47 अपवर्तनांक के कांच के किसी उभयोत्तल, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, कैसा लेंस है, उभयोत्तल लेंस को किसी द्रव्य में डुबोया जाता है, यानी एक उत्तल लेंस है, उभयोत्तल का मतलब क्या होता है, उत्तल लेंस, उसे जब किसी द्रव्य में डुबोया जाएगा तो बेटा अपन ने बहुत अच्छे से चर्चा करी है कि वो जो द्रव्य है वो मुख्य रूप से तीन प्रकार का होगा। कैसे कैसे, कि उस लिक्विड का जो अपवर्तनांक है वो उस ग्लास के अपवर्तनांक से ज्यादा हो जाए, कम हो जाए या फिर बराबर हो जाए। तो किसी द्रव्य में डुबोया जाता है तो एक समतल सीट पारदर्शी की भांति व्यवहार करता है। याद करें आप लोग, ये सिचुएशन कब पड़ी थी, जब किसी लेंस को किसी द्रव्य में डुबोया जाता है और वो समतल दर्पण बन जाए, समतल कांच बन जाए, दर्पण सॉरी दर्पण नहीं बनेगा, समतल कांच बन जाए, पारदर्शी कांच बन जाए। तो इसका तात्पर्य क्या है, मैंने आपसे कहा भी था कि एक जादूगर है जो किसी कांच को, किसी लेंस को द्रव्य में डुबो करके उसे गायब करने का दावा करता है। तो आप लोग इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि उस लेंस का जो अपवर्तनांक होगा और उस द्रव्य का जो अपवर्तनांक होगा वो डेफिनेटली बराबर होगा, तभी वो पारदर्शी नजर आएगा।
तो यहाँ पे ऑप्शंस की बात करते हैं। सवाल कह रहा है कि इसका तात्पर्य यह है कि इस द्रव्य का जो अपवर्तनांक है, उस लिक्विड का जो अपवर्तनांक है वो किसके बराबर होगा? कांच के अपवर्तनांक से अधिक होगा? बिल्कुल नहीं। कांच के अपवर्तनांक से कम होगा? बिल्कुल नहीं। कांच के अपवर्तनांक के बराबर हो जाएगा। और मैंने आप लोगों से ऐसा एक प्रश्न भी पूछा था कम्युनिटीज के ऊपर कि यदि किसी द्रव्य में उत्तल लेंस को डुबोने पर उसकी फोकस दूरी बढ़ती है तो अवतल लेंस को डुबोने पर उसकी फोकस दूरी पे क्या प्रभाव पड़ेगा? किसी भी लेंस को आप किसी भी द्रव्य में डुबो दें, अभी जो अपन ने तीन स्थितियां पढ़ी हैं, चाहे उस द्रव्य का अपवर्तनांक कम हो, ज्यादा हो, बराबर हो, हंड्रेड परसेंट उसकी फोकस दूरी है वो बढ़ेगी। तो उस प्रश्न का उत्तर मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहूंगा। किसी भी लेंस को जब आप द्रव में डुबोएंगे तो उसकी फोकस दूरी है वो इंक्रीज होगी। तो प्रश्न संख्या नौ का राइट आंसर आपको लोगों को पता चल गया होगा, ऑप्शन स है वो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न संख्या दस की बात करते हैं कि किसी प्रिज्म के न्यूनतम विचलन कोण का मान यानी डेल्टा एम का मान अपवर्तनांक कोण के बराबर होता है। अपवर्तनांक कोण कहते हैं बेटा आर को, आर जो एंगल आपने पढ़ा है अपवर्तन कोण जिसे कहते हैं, यहाँ पे अपवर्तनांक लिखा है, एग्जैक्टली ये अपवर्तन कोण होगा, अपवर्तनांक कोण के बराबर होता है। यदि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक होगा, यानी आपसे म्यू की वैल्यू पूछी गई है, म्यू के बारे में आपसे रिलेशन पूछा गया है, ये कंडीशन आपको दे रखी है। फटाफट आप डेल्टा एम का फॉर्मूला पढ़ें। सर डेल्टा एम का फॉर्मूला होता है mu minus one into A, और न्यूनतम विचलन की स्थिति में आर की जो वैल्यू होती है वो होती है सर ए बाई टू। तो प्रश्न कह रहा है कि डेल्टा एम है वो आर के बराबर होगा और न्यूनतम विचलन की स्थिति में इसका मान ए बाई टू के बराबर होता है। तो फटाफट मैं यहाँ लिख देता हूँ ए बाई टू बराबर mu minus one into A, A से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, ये माइनस का वन जो है वो दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, प्लस वन लग जाएगा। तो फाइनली म्यू की जो वैल्यू है वो मेरे पास आ जाएगी तीन बट्टे दो, ठीक है बेटा। और तीन बट्टे दो की जो वैल्यू होती है वो होती है वन पॉइंट फाइव। अब वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक आएगा। देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, अंडर रूट दो और दो के बीच, रूट दो का मान होता है एक पॉइंट चार एक चार। तो प्रश्न कह रहा है रूट दो एंड दो के बीच, और अपनी वैल्यू आई थी वन पॉइंट फाइव, तो डेफिनेटली अपना यही ऑप्शन हो गया। दूसरा ऑप्शन कह रहा है एक से कम नहीं होगा, दो से अधिक नहीं होगा, रूट दे दो और एक के बीच, यानी ये तो वन और one point five, one point four के बीच हो जाता है, ये भी नहीं होगा। तो एग्जैक्टली अपना जो प्रश्न का जो आंसर है वो ए है, वो राइट आंसर हो जाता है।
अगला प्रश्न पढ़ते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह है। किसी समतल दर्पण पर प्रकाश की कोई किरण अभिलंबवत आपतित होती है। मैंने ये प्रश्न भी पूछा था आपसे वीडियो में। एक समतल दर्पण है, उसके ऊपर प्रकाश की किरण है वो एग्जैक्टली नब्बे डिग्री पे आपतित हो रही है, तो परावर्तन कोण क्या होगा? एग्जैक्टली नब्बे डिग्री पे आने वाली प्रकाश की किरण वापस उसी रास्ते से निकल जाएगी। और इस स्थिति में आप लोग जानते हैं कि अभिलंब के साथ यदि आ रही है तो अभिलंब के साथ इसका एंगल कितना बनेगा? जीरो डिग्री। तो आपतन कोण का मान भी जीरो डिग्री और परावर्तन कोण का मान भी जीरो डिग्री। हालांकि यहाँ पे परावर्तन कोण पूछा गया है, लेकिन मैं आप लोगों की नॉलेज के लिए बता दूं कि आपतन कोण का मान भी जीरो डिग्री ही होगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये भी मैंने आप लोगों से वीडियो के बाद में एक्सरसाइज के फॉर्मेट में पूछा था। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या बारह की। देखिए क्या कह रहा है, एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। ठीक है सर, अवतल दर्पण है, इसकी फोकस दूरी है वो आप लोगों को 20 सेंटीमीटर दे रखी है। दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी गई है, फोकस भी 20 सेंटीमीटर, वस्तु भी 20 सेंटीमीटर की दूरी पर, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि यदि बिंब के ऊपर, फोकस के ऊपर यदि किसी बिंब को रखा जाए तो उसका जो प्रतिबिंब है अवतल दर्पण के अंदर वो भी अनंत पर ही बनेगा, अनंत की स्थिति पर बनेगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो अपना ऑप्शन डी हो जाता है। चलिए अब अपन बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। प्रश्न संख्या थर्टीन, पृथ्वी पर स्थित प्रेक्षक, प्रेक्षक का मतलब है कोई व्यक्ति, उसको जो आसमान के तारे हैं वो टिमटिमाते हुए नज-, प्रतीत होते हैं, नजर आते हैं, इसका कारण क्या है? अपन ने इस चैप्टर में प्रकाश की कई सारी घटनाओं के बारे में चर्चा करी है, जिसमें प्रकाश का अपवर्तन भी पड़ा है, जिसमें प्रकाश का परावर्तन भी पड़ा है, उसके बाद में अपने प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी पड़ा है, प्रकाश का परि प्रकीर्णन भी और वर्ण विक्षेपण भी पड़ा है। तो आप लोगों को पता है कि वायुमंडल के जो अलग-अलग परतें होती हैं, जैसे आप पृथ्वी के नज़दीक आते हैं, यहाँ पर जो घनत्व होता है वो बढ़ता जाता है। जैसे जैसे आप हाइट पे जाएंगे वायुमंडल का जो घनत्व है वो कम होता जाता है, क्योंकि आसमान के ऊपर हवाओं का दाब कम होता है। तो अलग-अलग माध्यम का अपवर्तनांक अलग-अलग होने की वजह से तारे हैं वो टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। अपन फटाफट बात कर लेते हैं इसके यहाँ पे जो रीजंस दे रखे हैं कौन सा आंसर है वो सही होगा।
तो पहला प्रश्न कह रहा है कि यह सत्य है कि तारे निरंतर प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते हैं। बिल्कुल गलत। तारे के प्रकाश का इनके अपने वायुमंडल द्वारा आवृत्ति अवशोषण होता है। बिल्कुल गलत। तारे के प्रकाश का पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा आवृत्ति अवशोषण होता है, यह भी गलत। ऑप्शन नंबर चार क्या कह रहा है कि पृथ्वी के वायुमंडल में अपवर्तनांक का घटना और बढ़ना, यानी अलग-अलग वायुमंडल की परतों का जो अपवर्तनांक है वो कम या ज्यादा होता है, जिससे प्रकाश का अपवर्तन होता है और प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही तारे टिमटिमाते नजर होते हैं। यानी कि डेफिनेटली ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता था, इसका जो ऑप्शन है वो ये भी दिया जा सकता था कि प्रकाश के अपवर्तन के कारण, परावर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण। तो यहाँ पे आप चाहें तो अपवर्तन का कारण लिख दें या फिर अपवर्तन क्यों होता है, अलग-अलग माध्यमों का अपवर्तनांक अलग-अलग होने के कारण अपवर्तन होता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है वो अपना डी ऑप्शन हो जाता है। प्रश्न संख्या 14 की बात करते हैं। प्रश्न 14 कह रहा है कि किसी प्रिज्म से यदि पीला रंग न्यूनतम विचलन कोण पर आपतित होता है तो क्या होगा। पीला रंग जो है वो न्यूनतम विचलन की स्थिति में आपतित हो रहा है, तो इसका अर्थ क्या है बताइए। देखें, न्यूनतम विचलन की स्थिति पे आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि न्यूनतम विचलन की स्थिति में डेल्टा एम की स्थिति में आई की जो वैल्यू है वो ई के बराबर होती है एंड आर वन की वैल्यू है वो are to के बराबर होती है। तो सही ऑप्शन को निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए, पहला ऑप्शन कह रहा है कि आपतन कोण और निर्गम कोण बराबर होते हैं। डेफिनेटली अपना जो राइट आंसर है वो ए ही हो जाता है। इसके बाद में अपने को विशेष रूप से आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन फिर भी अपन पढ़ते हैं। देखिए क्या पता आगे और कोई अलग तरीके का ऑप्शन दे रखा हो। आपतन कोण और निर्गम कोण का योग 90 डिग्री होता है, बिल्कुल गलत। आपतन कोण और निर्गम कोण की अपेक्षा छोटा होता है, कतई बिल्कुल आवश्यक नहीं है। आपतन कोण का मान है वो निर्गत कोण की अपेक्षा बड़ा होता है, यह भी आवश्यक नहीं है। तो डेफिनेटली आपतन कोण और निर्गम कोण का जो मान है वो इक्वल हो जाएगा। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे की बात करते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि स्वस्थ नेत्र एक व्यक्ति के जो आंख के लिए स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी और अधिकतम दूरी कितनी होती है। न्यूनतम दूरी कितनी होती है? मिनिमम दूरी, स्पष्ट देखने की मिनिमम दूरी सर 25 सेंटीमीटर होती है। तो मिनिमम दूरी 25 सेंटीमीटर होते ही आपके ये दो ऑप्शन तो गलत हो जाते हैं। बात करते हैं सर अपन अधिकतम दूरी की। देखिए बेटा, आप अपनी आंखों से ज्यादा से ज्यादा कितनी दूरी तक देख सकते हो बताइए मुझे, ज्यादा से ज्यादा कितनी दूर देख सकते हो?
सर हम तो ज़्यादा से ज़्यादा एक किलोमीटर या दो किलोमीटर देख सकते हैं। अगर ऐसा होता तो आसमान में आप लोगों को चांद क्यों दिखाई देता? सोच के बताइए। चंद्रमा की जो दूरी है, दिन में आप सूरज को देख पाते हैं, सूरज की जो दूरी है पृथ्वी से कितनी दूर है? सर बहुत ज्यादा दूरी है, अनंत दूरी है। तो न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर और अधिकतम दूरी जो है वो अनंत होती है। फिर आप लोग कहेंगे कि सर अनंत होती है तो फिर हमें दूर के शहर क्यों दिखाई नहीं देते? क्योंकि उसके लिए पृथ्वी की जो बनावट है वो उबड़ खाबड़ होने की वजह से समतल अगर है तो वहां पर आप लोग अनंत तक देख सकते हैं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो आपका बी ऑप्शन हो जाता है और ये कंपटीशन एग्जाम्स के अंदर बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न संख्या 16 क्या कह रहा है आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहा है। सोलहवें प्रश्न को पढ़ें। प्रश्न कह रहा है कि एक साधारण खगोलीय दूरदर्शी की लंबाई होती है, एक खगोलीय दूरदर्शी की जो लंबाई होती है, अपवर्ती जो दूरदर्शी है उसकी लंबाई होती है किसके बराबर होती है? साधारण स्थिति में किसके बराबर होती है? आप लोगों ने पढ़ा है कि खगोलीय दूरदर्शी की जो बनावट है वो कुछ इस तरीके की होगी। पहले वस्तु अनंत पे रखी होगी तो उसका जो प्रतिबिंब है वो आपको डेफिनेटली इसके फोकस पे मिलेगा, और यदि इस वस्तु को दूसरे लेंस के फोकस पे रखा जाए तो इसका प्रतिबिंब भी अनंत पे बनता है। तो इसकी फोकस दूरी को एफ ओ कहते हैं, इसकी फोकस दूरी को एफ ई कहते हैं, और इस नली की जो लंबाई है, दूरदर्शी की जो लंबाई है, वो इन दोनों के योग के बराबर होती है। देखिए ऑप्शन पढ़ते हैं, दोनों लेंसों की फोकस दूरियों के अंतर के बराबर, बिल्कुल नहीं, दोनों लेंसों की फोकस दूरियों के योग के बराबर आंसर होता है। यहां पे दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि फोकस दूरियों के योग की आधी, फोकस दूरियों के योग के बराबर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर अपना सही ऑप्शन हो जाता है। क्लियर है बेटा? आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह पे चलते हैं। क्या कह रहा है सत्रहवां प्रश्न? वस्तु से बड़े आकार का, वस्तु से बड़े आकार का और काल्पनिक प्रतिबिंब बनाया जा सकता है। देखिए वस्तु से बड़े आकार के प्रतिबिंब की बात कर रहे हैं और वो भी आप लोगों से कैसा बनाया जा रहा है? काल्पनिक होना चाहिए, काल्पनिक प्रतिबिंब होना चाहिए वस्तु से बड़े आकार का। सोच के देखिए कहां पे होगा वस्तु से बड़े आकार का। उत्तल दर्पण की यदि अपन बात करें तो उत्तल दर्पण के अंदर काल्पनिक प्रतिबिंब जो है वो आप लोगों को हर जगह प्राप्त होते हैं। हर प्रतिबिंब है वो आप लोगों को काल्पनिक प्राप्त होगा। पहली शर्त तो बन रही है, लेकिन वस्तु से बड़े आकार के नहीं होते हैं, छोटे आकार के होते हैं। ये ऑप्शन गलत हो जाता है। अवतल दर्पण की बात करें, अवतल दर्पण में पांच स्थितियां जो प्रारंभ की हैं उनमें आपको प्रतिबिंब है वो वास्तविक प्राप्त होता है, लेकिन छठी स्थिति की यदि अपन बात करें तो छठी स्थिति में आपको प्रतिबिंब काल्पनिक प्राप्त होगा और डेफिनेटली आकार में भी बड़ा होगा। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर है वो अपना बी ऑप्शन हो जाता है। आगे के प्रश्नों की ऑप्शंस आपको पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है, लेकिन बेटा इन प्रश्नों को करने के लिए, सही उत्तर देने के लिए आपको लेंस से और दर्पण से, उत्तल और अवतल चारों ही इंस्ट्रूमेंट्स के लिए बिंब और प्रतिबिंब की स्थितियों के जो नियम हैं वो आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से तैयार होने चाहिए। और इनके ऊपर अपन ने अपने चैनल के ऊपर प्रत्येक टॉपिक के ऊपर वीडियोज हैं वो बहुत अच्छे से तैयार कर रखे हैं। यदि आप बोर्ड परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स को बेहतरीन तरीके से यहाँ पे समझाया गया है। प्रश्न संख्या 18 की बात करते हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में अंतिम प्रतिबिंब बनता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, अक्सर यहाँ पे कंफ्यूजन होता है। देखें, आप लोगों ने एक बात पढ़ी होगी कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अंदर अंतिम प्रतिबिंब बनता है, इसकी तुलना किसके साथ करनी है? बिंब के साथ करनी है। यहां पे बिंब रखा हुआ है, पहला जो आप लोगों का जो लेंस है, छोटे वाला जो लेंस है जिसे अपन अभिदृश्यक लेंस कहते हैं, उसका प्रतिबिंब यहां बनेगा और इसका जो प्रतिबिंब है वो आपका यहां पे प्राप्त होता है इस तरीके से। तो बिंब की तुलना आपको प्रतिबिंब से करनी है। तो आप लोग जानते हैं कि प्रतिबिंब जो होगा वो आभासी होगा और उल्टा होगा। अक्सर आप लोगों ने पढ़ा है कि आभासी प्रतिबिंब सीधे होते हैं, लेकिन केवल मात्र ये एक ऐसी स्थिति है जहां पे आभासी प्रतिबिंब होगा और उल्टा प्रतिबिंब होगा, इसलिए ये प्रश्न है वो बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो अपना बी ऑप्शन हो जाएगा। प्रश्न संख्या 19 की बात करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, परावर्तक दूरदर्शी, जो इस चैप्टर का अंतिम टॉपिक है, अभिदृश्यक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? परावर्तक दूरदर्शी है, डेफिनेटली दर्पण का प्रयोग किया जाएगा।
क्योंकि परावर्तक दूरदर्शी में हमेशा अपन दर्पण का प्रयोग करते हैं। अभिदृश्यक, आप लोगों ने यदि इसका जो डायग्राम है वो बहुत अच्छे से पढ़ा होगा तो आप लोगों को याद होगा कि ये जो पहला लेंस दर्पण है, इस पहले दर्पण को अपन अभिदृश्यक कहते हैं। और ये दर्पण कौन सा दर्पण होता है बेटा? अवतल दर्पण होता है सर।
तो प्रश्न संख्या 19 का जो सही उत्तर है वो अपना डी ऑप्शन हो जाएगा, बिना किसी कैलकुलेशन के, केवल फंडामेंटल्स अपने तैयार होने चाहिए। अभी तक जितने भी प्रश्न आप लोगों ने पढ़े हैं, एक भी प्रश्न आपने ऐसा नहीं पढ़ा है जिसके बारे में डिस्कशन अपन ने अपने वीडियो में नहीं किया हो। प्रश्न संख्या 20,
एक खगोलीय दूरदर्शी है, उसके अभिदृश्यक और अभिनेत्र लेंस की क्षमताएं 5 और 20 डायोप्टर है। खगोलीय दूरदर्शी यानी अपवर्ती दूरदर्शी की बात कर रहा है, जिसकी बनावट आप लोगों ने कुछ इस तरीके से पढ़ी है, याद कीजिए बेटा। क्षमताएं 5 डायोप्टर और 20 डायोप्टर हैं। इनसे प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। अंतिम प्रतिबिंब है वो आपका कहाँ बनता है?
अनंत पर बनता है। तो अनंत पर प्रतिबिंब प्राप्त करने का डायरेक्ट फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है,
m बराबर F naught upon F E, M बराबर एफ नॉट या F O upon F E, याद कीजिए। और एफ ओ है ये फोकस दूरी है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पे डायप्टर यानी क्षमता दे रखी है। तो यदि अपन यहाँ पे एफ की बात करें तो एफ बराबर क्या हो जाएगा? एम बराबर हो जाएगा बेटा वन अपॉन एफ की जगह होता है वन अपॉन पी। तो इस फॉर्मूले को यदि मैं दोबारा लिखूं तो मेरे पास आएगा एम बराबर F naught upon F E, ये हो जाएगा one upon P O upon one upon P E. Calculate करेंगे तो हो जाएगा one upon P E upon P O. P E की वैल्यू ट्वेंटी, पी ओ की वैल्यू पाँच।
ट्वेंटी को जब आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आ जाएगा सर? चार आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से अपना पहले इस बीसवें प्रश्न का ऑप्शन है वो ए ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं और आज की इस वीडियो का सबसे अंतिम प्रश्न, प्रश्न संख्या 21, देखिए क्या कहते हैं। उत्तल लेंस की जो शक्ति होती है वो क्या होती है? देखिए शक्ति का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बेटा वन अपॉन एफ, और फोकस दूरी जो होती है उत्तल लेंस की
वो आपकी पॉजिटिव होती है। तो लेंस की फोकस दूरी पॉजिटिव है तो डेफिनेटली जो लेंस क्षमता है वो भी आप लोगों की पॉजिटिव होगी तो उत्तल लेंस की फोकस शक्ति जो है, लेंस की शक्ति जो है, क्षमता जो है, वो पॉजिटिव होती है। तो इस तरीके से आज अपन ने अपने इस चैप्टर नंबर 11 के टोटल 21 जो MCQs दे रखे हैं उनको बहुत अच्छे से तैयार किया है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को सभी प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसे अपने सभी मित्रों तक शेयर करें। अगले वीडियो में अपन इस चैप्टर के जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं, शॉर्ट लाइन शॉर्ट आंसर जो क्वेश्चन है, जो आप लोगों के पेपर में फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में पूछे जा सकते हैं, तो देखते रहिए और ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स का पूरा पाठ्यक्रम पढ़ने के लिए बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.